If Patanjali Yuga is same as Vipashna, then what is the harm in doing so? Or is there any difference? Patanjali Yuga को लोग भूल गए, अब तो Patanjali Yuga केवल व्यायाम हो गया, आसन और प्रानायाम, जो कि दोनों के दोनों Patanjali के नहीं, ये बाद में हट योग परतिविका के, गेरंड संगिता के, और लोगों के बनाये हुए. उसने तो बहुत सीधी सी बात कही कि निश्प्रयास सांस को देखो, और इसी तरह सुख आसन में बैठो, केवल एक एक सुत्र हैं और कुछ नहीं, बाकि सारा का सारा विपशना ये वपशना भरी पड़ी है, और के, वो कोई समजता ही नहीं, उसका कोई ठीक से अध्यान करता ही नहीं, तो धारण कौन करे? फ़रक केवल इतना ही है, कि उसने साथ साथ ये भी लिख दिया, अथ्वा इश्वर प्रनिधान है, क्योंकि उसको इश्वर की स्थाप न करने थी, इसलिए अत्वा ईश्वर प्रणिधान है ये दो चार वाक्य ऐसे हैं जो कि विपश्णा से मेल नहीं खाएंगे लेकिन बाकि सारे का सारा विपश्णा विपश्णा आखिर में जाकर अंत में कहता है द्रश्टा द्रिशी मात्र शुद्धूपी प्रत्यानुपश्य यह यो केवल दर्शन द्रश्टा कोई नहीं केवल दर्शन ज्यानी कोई नहीं केवल ज्यान केवल दर्शन केवल ज्यान केवस्ता आने पर ही केवल ज्यान होता है तो यही पातंजल कहता है द्रश्टा द्रशी मात्र है केवल दर्शन रह गया शुद्ध हुआ लेकिन क्योंकि आपकरते चले जाओ विपश्णा लेकिन कहां करते हैं कोई समझते ही नहीं यह दो जार वर्ष का अंधेरा है कि जो विद्या इतनी कल्यानकारी थी वो कैसी भाराज से लुप दोते चले गई लोग उसको समझते नहीं उसकी अर्थ को नहीं समझते तो हमारे शास्त्रों के अ और फिर योग सुत्र पढ़ेंगे तो खुब समझ में आएगा कि दोनों यह कई हैं बहुत अंशों में यह कई हैं